अब क्योंकि चुनावों में मुखे भूमिका भी तो जनता की होती है इसलिए हम आपको निरंतर तौर पर प्रदेश के समस्त विधान सभा जुनावों का इतिहाज बता रहे हैं हल्दवानी लाइफ के शो वोटिंग उत्राखंड में हम एक बार फिर एक नए वीडियो, नए शेत, नए आकड़ो को आपके बीच साजा करने के लिए आ गए हैं इस बार बात एक ऐसी विधान सभा सीट की जहां पर मामला एक तरफा रहा है हम जस्पुर सीट की बात कर रहे हैं जहां एक बार निर्दल ये तो तीन बार कॉंग्रेस ने जीत हासिल की है इस सीट पर पहले ही तीन चुनाव अपने नाम कर डॉक्टर शेलेंद्र मोहन सिंग्धल ने हैट्रिक भी जमाई थी भेरहाल आज हम इसी सीट के बारे में आपके साथ बात चीत करेंगे बचलिए जस्पुर की इस सीट के बारे में कुछ गुप्तगु करते हैं सबसे पहले ही चुनावों में जस्पुर विधांसवा सीट पर अलग सोच देखने को मिली जनता ने किसी पार्टी को ना जिता कर एक निर्दलिय प्रत्याशी को शेत्र का विधायक पनाया निर्दलिय उम्मीदवार डॉक्टर शेलेंदर मोहन सिंगल ने केवल 1317 बोटों के मार्जिन से कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याशी अब्दुल हाफिस को हराया इन चुनावों में कुल 17 प्रत्याशी अपनी किसमत को आजमाने के लिए मैदान पर उतरे थे 53,315 बोटों में से निर्दलिय प्रत्याशी डॉक्टर शेलेंदर मोहन सिंगल को 13,897 लोगों का समड़तन मिला डॉक्टर सिंगल के पीछे थे कॉंग्रेस के अब्दुल हाफिस जिन्हें 12,580 बोट मिले थे तीसरे नंबर पर रहे भाजपा के राजीब कुमार को 7450 सीमत प्राफ्ट हुए थे जबकि सपा के मनोज जोशी 5556 बोट के साथ और बसपा के आसदली 4562 के साथ चौथे और पाँचवे पायदान पर रहे साल 2007 के चुनाव में डॉक्टर शेलेंद्र मोहन सिंगल को कॉंग्रेस पार्टी की दरफ से टिकट मिला इस बार भी जनता ने डॉक्टर सिंगल पर भरोसा किया और वह लगातार दूसरी बार शेत्र के विधायक के रूप में चुने गए पिशले चुनावों के बाद जहां इस शेत्र के वोटरों की संख्या बड़ी तो वहीं प्रत्याशियों की गिनिती में भी जबर्दस्क इसाफ़ा हुआ इस बार मैदान पर उत्रे 23 प्रत्याशियों की किस्मत का वैसला 79,223 मर्टों की गिनिती से किया गया पात साल विधायक रहे डॉक्र शेलेंदर मोहन सिंक्रल को इन चुनावों में भी बड़ी जीत खासिल हुई 25,063 वोट वाकर कॉंग्रेस के सुमीनवार ने 13,368 वोट लाने वाले निर्दली प्रत्याशी मुहम्मद उमर को 11,695 वोटों के मार्जिन सहराया 8,851 वोटों के साथ तीसरे स्थान पर सब्बा के अब्दुल हाफिज रहे इसके बाद चौते स्थान पर भाजपा के सुरेंदर सिंग चौहान और पांचवे स्थान पर बसपा के आदेश कुमार चौहान रहे जनता का दिल जीतना बड़ी बात होती है अंगर उससे भी बड़ी बात होती है जनता के दिलों को बार बार लगातार जीतते रहना यही बड़ा कारणा माग कॉंगरेस के प्रत्याशी डॉक्टर शेलेंदर मोहन सिंगल ने 2012 के चुनावों में कर दिखाया डॉक्र सिंखल को लगातार दीसरी बार जस्पुर विधान सबा सीट से विधायक चुना गया इस बार लडाई पिश्ली बार की तरह एक तरपा नहीं बलकी रुमान चक्रही कॉंग्रेस के प्रत्याशी और दो बार के विधायक ने बस्पा के मौमद उमर को 2780 वोटों से माद दी इन चुनावों में विधायक चुनने के अधिकार का उप्योग 6,582 लोगों ने किया 2012 की इस चुनावी जंग में 12 उमीदवार आमने सामने थे जिन में से विधायक बने कॉंग्रेस की डॉक्टर शलेंद्र मोहन सिंगल को 25,533 लोगों का साथ मिला था जब की दूसरे नंबर पर रहे बस्पा के मौमद उमर को 22,753 वोट पिले 2017 के विधान सभा चुनाव में जस्पूर सीट से नई चहरे को जनता का प्यार मिला चुनावों में कॉंग्रेस ने आदेश सिंग चौहान को टिकट दिया था जब की दतकालीन विधायक डॉक्टर शेलेंदर मौहन सिंगल भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ने उतरे थे 2017 के विधान सभा चुनाव में जस्पूर की जनता ने पंख पर वोटिंग की थी 96,798 लोगों ने 11 उमीदवारों के चुनावी सफर का आख लन किया था रुमाज से भरे इस चुनाव में 42,551 वोट पाकर कॉंग्रेस के आदेश सिंग चौहान ने 4,204 वोटों के अंतर से भाजपा के डॉक्टर सिंगल को ठरा दिया डॉक्टर शेलेंदर मोहन सिंगल को 38,347 वोटरों का साथ ही मिल सका तीसरे नमबर पर बसपा के मुहम्मद उमर रहे जिन्हें 8,666 वोट मिले झाल